भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का आगाज सत्रह नवंबर से होने जा रहा है। पहला मैच शाम सात बजे जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में खेला जाएगा। दूसरा मैच उन्नीस और तीसरा इक्कीस नवंबर को खेला जाएगा। सबसे बड़ी बात इस मुकाबलों में यह है कि Rohit Sharma को विराट कोहली की जगह परमानेंट टी ट्वेंटी कप्तान बनाया गया है और मैच में Rohit Sharma अपने हिसाब से Playing eleven में खिलाड़ियों का चयन करेंगे। उसमें सपोर्ट कर सकते हैं Kl Rahul, जो टीम इंडिया के नए उपकप्तान हैं, और सपोर्ट करेंगे नए कोच रवि शास्त्री की जगह Rahul Dravid. जी हां, ये तीन नए खिलाड़ियों की तिकड़म यहां पर क्या धमाल मचाएगी देखने वाली बात होगी। लेकिन Playing eleven पूरी तरह से बदल चुकी है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की Playing eleven पर कई ज्यादा सवाल उठे थे, लेकिन अब की बार नया कप्तान है, नया उपकप्तान है, हमारी उम्मीदें भी इस टीम से नई है। तो किस तरह से आगाज करेंगी न्यूजीलैंड के खिलाफ टीम इंडिया? जयपुर में टीम इंडिया के पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में Playing eleven में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कई सारे बदलाव होने जा रहे हैं। हम आपको बताएंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा जरूर देखिएगा। क्या रहेगी टीम इंडिया की पहले टी ट्वेंटी मैच के लिए Playing eleven. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी हैं टीम इंडिया के बहुत ही बड़े फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। खैर आइए जानते हैं टीम इंडिया की Playing eleven के बारे में और खास तौर पर Rohit Sharma के उस तुरुप के एके के बारे में जिनकी डेब्यू पक्की मानी जा रही है और टीम इंडिया की Playing eleven क्या रहेगी, खास तौर पर किन खिलाड़ियों के ऊपर फोकस रहेगा, Rohit Sharma क्या Playing eleven चुनेंगे। ये जानने से पहले ये तो हम आपको बता ही चुके हैं पहले भी और इस बार भी बता दें कि कप्तान जो पहले थे विराट कोहली, उनके साथ साथ जसप्रीत बुमराह, रविंद्र जडेजा, हार्दिक पांड्या और भी तमाम दिग्गज खिलाड़ियों को स्क्वाड में भी जगह नहीं दी गई है और नए युवा खिलाड़ियों को शामिल किया गया है स्क्वाड के अंदर। उनमें से Playing eleven चुनना यानी कि पूरी तरह से टीम इंडिया का Playing eleven का कॉम्बिनेशन बिल्कुल नया होने वाला है, नए और युवा खिलाड़ियों को मौका मिलने वाला है। तब आइए जानते हैं कि करके टीम इंडिया के खास तौर पर Playing eleven क्या रहेगी। सबसे पहले बात आती है ओपनिंग कॉम्बिनेशंस के ऊपर, तो Rohit Sharma और Kl Rahul का ओपनिंग के तौर पर उतरना तो पहले से ही तय है। ओपनिंग कॉम्बिनेशन अच्छा है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। तीसरे पायदान पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर विराट कोहली तीसरे पायदान पर नहीं खेल रहे हैं तो उनकी जगह किस खिलाड़ी को मौका दिया जाएगा। यहां पर तीसरे पायदान पर सबसे बड़ी दावेदारी ठोक रहे हैं वेंकटेश अय्यर। जी हां, कई दिग्गज खिलाड़ियों का मानना है कि शुरू में तीन खिलाड़ियों को हम ओपनिंग ही मानते हैं, तो ऐसे में वेंकटेश अय्यर भी ओपनिंग करते हैं और तीसरे पायदान पर उन्हें मौका दिया जा सकता है। चौथे पायदान पर श्रेयस अय्यर को मौका दिया जाएगा, उनकी वापसी तय हो चुकी है, उनकी जगह पहले सूर्य कुमार यादव को मौके जरूर दिए गए, लेकिन वो सही तरह से भुना नहीं पाए हैं। ऐसे में सूर्य कुमार यादव का नए Playing eleven में पत्ता कट सकता है। पांचवें पायदान पर ऋषभ पंत बतौर विकेटकीपर बल्लेबाज खेल रहे हैं। छठवें पायदान पर ईशान किशन या फिर सूर्य कुमार यादव, इन दोनों में से किसी एक को जगह दी जा सकती है। छठवें पायदान पर आपको क्या लगता है, इन दोनों में से किसको जगह दी जानी चाहिए या फिर किसको बाहर निकालना चाहिए? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। लेकिन अब आइए जानते हैं ऑलराउंडर और बॉलिंग ऑर्डर में क्या बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। सातवें पायदान पर प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं अक्षर पटेल, चूंकि उन्हें टी ट्वेंटी स्क्वाड में भी हिस्सा मिला था वर्ल्ड कप के अंदर, लेकिन अब यहां पर उनकी Playing eleven में जगह तय मानी जा रही है। सातवें पायदान के बाद आठवें नंबर पर रविचंद्रन अश्विन का नाम आता है, क्योंकि उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शानदार गेंदबाजी की है। भले ही टीम इंडिया का प्रदर्शन निराशाजनक रहा, लेकिन बतौर एक गेंदबाज अश्विन ने सभी को प्रभावित किया है। तो यहां पर इन तीन टी ट्वेंटी मुकाबलों में अश्विन की जगह भी पक्की है। नौवें पायदान पर मोहम्मद सिराज को मौका दिया जाएगा, एक अच्छे बॉलिंग पेस में आते हैं। और दसवें पायदान पर दीपक चहार को मौका दिया जाएगा। जी हां, दीपक चहार भी शानदार फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं। हर्षल पटेल I P L twenty twenty one के सीजन में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज रहे थे। उन्होंने पर्पल कैप पर भी कब्जा किया था। उन्होंने I P L twenty twenty one में कुल बत्तीस विकेट निकालकर एक सीजन में सर्वाधिक विकेट लेने वाले ड्वाइन ब्रावो की रिकॉर्ड की बराबरी की है। हर्षल पटेल को न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए टीम इंडिया में शामिल किया गया और अब Playing eleven में भी शामिल होता हुआ दिखाई दे रहा है। हर्षल पटेल के ऊपर सभी की निगाहें हैं और बहुत ज्यादा हर्षल पटेल के ऊपर भी टीम इंडिया डिपेंड रहने वाली है। तो हमारे हिसाब से टीम इंडिया की Playing eleven कुछ इस तरह से रहेंगी। लेकिन आपको क्या लगता है, पहले मुकाबले के लिए टीम इंडिया की Playing eleven क्या होनी चाहिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताएं।